हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube Channel पे। BSc-BED integrated में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, अभी कुछ दिनों से मैं आपको BSc-BED के पेपर Syllabus के जो एनालाइज करवा रहा था, आपको बता रहा था कि यूनिवर्सिटी ने जो बी बीकानेर यूनिवर्सिटी है, उस यूनिवर्सिटी MGSU का Syllabus मैं आपको बता रहा था। ठीक है दोस्तों, तो BSc-BED में आज हम बात करेंगे सिर्फ और सिर्फ BEd के Syllabus के बारे में कि BSc-BED जो कंबाइंड आपका कोर्स है उसमें बी एस BEd का जो पार्ट रहता है, BEd के कौन-कौन से सब्जेक्ट आपके आते हैं, उनके बारे में दोस्तों मैं आज आपको बताऊंगा। दोस्तों बात कर रहा हूं मैं MGSU Bikaner की, MGSU Bikaner university की बात कर रहा हूँ। जो जो स्टूडेंट महाराजा गंगा सिंह विश्वविद्यालय बीकानेर से BSc-BED कर रहे हैं उनके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहने वाला है। ठीक है, पीछे बहुत सारे वीडियोस मैंने डाले हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हम। हमने केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी सब कुछ, बॉटनी, जूलॉजी सबके जो दोस्तों अपने हम आज बात करेंगे आपका जो चाइल्डहुड वाला जो रहने वाला है आपका, उसके बारे में। तो चाइल्डहुड में जो मैथमेटिक्स का आप ने किया, अब आज देखिए जो BEd में आपका जो आता है, BEd के सब्जेक्ट में सबसे पहले जो आपका सब्जेक्ट आता है वो दोस्तों आता है चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप। ठीक है, ये जो आपका आता है <clears throat> ये आपका 75 मार्क्स का आता है और इसमें 15 नंबर आपके यहाँ से भेजे जाते हैं। 60 मार्क्स इसके एक्सटर्नल मार्क्स जो है वो रहते हैं। चार तीन घंटे का पेपर रहता है और इसमें कोर्स के ऑब्जेक्टिव में देखिएगा लिखा हुआ है कि to develop an understanding of the basic concept, methods and principles of physiology, ठीक है ना, physiology and educational physiology with reference to learning and teaching. First ये दिया हुआ है। सेकंड पॉइंट दिया हुआ है कि to develop an understanding of growth and development in various stages, ठीक है ना। थर्ड पॉइंट दिया हुआ है कि to develop an understanding about the various factors that affect learners like personalities, intelligence, creativities and motivation, ठीक है ना। सेकंड फोर्थ यहाँ पे दिया गया to develop an understanding of the impact of social and the physiological factors responsible <clears throat> For a balance development of personality of the learners. Fifth point यहाँ पे दिया गया है to develop effective teaching skill in the teachers in the making. यानी कि दोस्तों ये जो पॉइंट आपके दिए गए हैं ये आपके जो टीचिंग्स जो कोर्स का जो ऑब्जेक्टिव है इसमें आपको क्या क्या सिखाया जाएगा, ये पाँचों पॉइंट उसी को शो करते हैं जिसमें लिखा हुआ है कि मोटा मोटा लिखा हुआ है कि इससे आपके जो मेंटल जो आपका है वो अपने <clears throat> फिजिकल रूप से एक टीचर के टीचर के थ्रू जो काम करेगा और आपको इसमें टीचिंग करवाने के मेथड्स के बारे में, उसके स्किल्स के बारे में और आपकी जो टीचिंग डेवलपमेंट है उसकी लर्निंग आपको इसमें करवाई जाएगी। ठीक है, इसके कोर्स में ये दिया गया है। फर्स्ट यूनिट की बात करेंगे कोर्स कंटेंट में, यूनिट फर्स्ट दी हुई है आपकी जो लिखी हुई एजुकेशनल फिजियोलॉजी is meaning, इसका मीनिंग क्या है, इसके मेथड्स क्या क्या हैं, इसके स्कोप इतना, इसका क्या स्कोप है, फंक्शंस क्या है, एप्लीकेशंस के बारे में इसको बताना है। सेकंड थिंग दिया गया physiology of adolescents growth and development of the learners. ठीक है, growth and development meaning principles, physical, social, mental and emotion development and the implications of learnings. ये गया हैडली इन एनवायरनमेंट के बारे में। और सेकंड यूनिट दिया गया है personality, meaning, types, factors responsible for shaping it, objective and projective teaching of personality assignment. Second दिया गया intelligence meaning, theories, measurement and rule in the learning के बारे में जो रूल हैं, क्रिएटिविटी दी गई है, meaning, process, development and measurement. Third unit दिया गया दोस्तों कंसेप्ट ऑफ एडजस्टमेंट के और फ्रस्ट्रेशन एंड द कन्फ्लिक्ट, ये कॉजेज़ के बारे में है। ठीक है ना। थर्ड दी गया एडजस्टमेंट के बारे में और फोर्थ जो यूनिट दी गई आपकी वो दिया गया add individual difference meaning causes and their educational impressions implications. ठीक है ना। और उसके बाद एजुकेशन ऑफ एक्सप्लेनेशन चिल्ड्रंस। उसके बाद थर्ड है remedial remedial measure in the learning material use of exceptional childrens. Fifth unit दी गई आपकी मेंटल हाइजीनिंग और मेथड ऑफ डेवलपमेंट और उसके बाद फिजियोथेरेपी के बारे में आपको बताना है। कुछ यहाँ पे रेफरेंसेस बुक का जो दिया गया आपको और उसके बाद दिया गया मोड ऑफ इंटरनल असाइनमेंट, ये दिया रिटन टेस्ट टेन नंबर का और टू एनी प्रोजेक्ट असाइनमेंट जो फाइव नंबर का आपका होने वाला है उसके अंदर कुछ पॉइंट्स हैं आपके दिए गए आपके यहाँ पे आप <clears throat> पढ़ सकते हो। उसके बाद आपका जो आता है वो आता है development teaching sensibilities section first experience for teaching arrangement. ठीक है ना, ये ग्रुप सी में आता है जो नेक्स्ट लेवल का आपका सब्जेक्ट है। इसमें <clears throat> उसके इसके अंदर आपका ई टी फर्स्ट जो होता है enriching learning through information and communication technology, इसका जो टाइटल है वो इस प्रकार से रहता है। इसके मार्क्स है वो फिफ्टी मार्क्स के। इसमें आपको जो दोस्तों आपको असाइनमेंट बनाए जाते हैं, ठीक है ना, आपके इसमें जो फाइलें हैं वो बनाई जाती है, ठीक है ना। इसके पचास मार्क्स आपको दिए जाते हैं। इसके जो कोर्स के बारे में जैसे आईसीटी लिखा हुआ ना यहाँ पे, कंप्यूटर बेसिस पे ये होगा, ठीक है ना, आपको थोड़ा बहुत समझ में आ गया होगा। आईसीटी इंट्रोडक्शन के बारे में आपको टेलीविज़न ये रिलेटेड किससे है, ये देखा relevance of I C I T education के बारे में, और उसके बाद टेलीविज़न, कंप्यूटर्स, रेडियोज़, ये यहाँ पे रूल पॉसिबल टेक्निकल जो है उसके बाद नॉलेज के बारे में जो दिया जाएगा। थर्ड सेकेंड यूनिट है visually learning situation using multimedia, इसके बारे में जानकारी दी जाएगी। और थर्ड यूनिट आपके है visually visualling technology supported learning sensible situation situations, ठीक है ना। और प्रिपरेशन ऑफ लर्निंग क्या है, scheme of interactive use of digital content, focus on enriching learning, उसके बारे में सारा का सारा कंप्यूटर के बारे में यहाँ पे L C D L E D के बारे में बताया गया है। फोर्थ इंटरेस्ट बेस्ड टूल के बारे में, वेब टू पॉइंट ज़ीरो टूल्स, जितने भी टूल्स होते हैं उन सब के बारे में जो कंप्यूटर पे आता है। आईसीटी ऑफ इवोल्यूशन, यहाँ पे जो आईसीटी ऑफ इवोल्यूशन के बारे में समझाया जाएगा और पर्पस क्या होगा एक्सपोर्टिंग सॉफ्टवेयर टूल्स का, और सब कुछ इसमें आपके जो सॉफ्टवेयर जो रह गए उनके बारे में आपको जानकारी दी जाएगी। इनके मोड क्या क्या रहेंगे, तो मोड ऑफ लर्निंग असाइनमेंट में सबसे पहले <clears throat> providing opportunity for group activities में करवाए जाएंगे, ग्रुप्स इंडिविजुअल प्रेजेंट्स के बारे में, और providing opportunity of sharing ideas के बारे में, और यहाँ पे कुछ और ऑडियो विजुअल प्रेजेंटेशंस के बारे में सब कुछ यहाँ पे दिया गया डिस्कशन। प्रैक्टिकल होगा आपका इसमें फंक्शनल की जो नॉलेज है उसका ऑपरेटिंग कंप्यूटर ऑन ऑफ के बारे में, वर्ड प्रोसेसिंग के बारे में, पावर पॉइंट, एक्सेल वगैरह जो कंप्यूटर लर्निंग जो होती है वो टूल्स के बारे में आपको बताया जाएगा। उनके अंदर आप प्रैक्टिकल में आपको पूछा जाएगा, ठीक है ना। सभी टूल्स जो आपको आने चाहिए। मॉडल असाइनमेंट, असाइनमेंट जो आपका <clears throat> जो फाइलें रहेगी वो रिटन टेस्ट में टेन नंबर का रहेगा, और प्रेजेंटेशन कम्युनिकेशन स्किल्स के बारे में टेन नंबर आएगा, और डिज़ाइनिंग लर्निंग के बारे में दस नंबर के, प्रोफेशनल ग्रुप एक्टिविटीज़ में टेन नंबर के, रिफ्लेक्टिव रिटर्न असाइनमेंट आपकी दस नंबर की रहेगी, ठीक है ना। इस असाइनमेंट से रिलेटिंग आपको कुछ यहाँ पे बुक्स दी गई हैं जिससे आप उसको रेडी भी कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। चलते हैं आगे, कुछ यहाँ पे दिया गया। उसके बाद सेक्शन फर्स्ट में एक्सपीरियंस ऑफ टीचिंग जो टी ई टी ई सेकंड जो दिया गया yoga health and well being के बारे में, ये आपका जो पूरा हेल्थ के बारे में जो आता है इसकी भी असाइनमेंट आपकी बनाई जाएगी, यानी फाइल है। मैक्सिमम मार्क्स दिया फिफ्टीन, यानी पंद्रह नंबर, पचास नंबर का जो है ये आपका आएगा, और पचास नंबर का यहाँ पे इंटरनल, ठीक है ना। सौ नंबर का टोटल ये भी रहेगा आपका। पीरियड पर टू वीक, पर वीक टू पीरियड इसके रहने अनिवार्य रहते हैं। और कोर्स के बारे में यहाँ पे लिखा हुआ कुछ यहाँ पे देखिएगा, one completion of the course the student teacher will be able to यहाँ पे understanding the importance of game, sports, yoga, development of holistic health, ये सब कुछ यहाँ पे लिखा होगा।
Know <clears throat> the status, identify health problems and inform the remedial measures. यानी कि दोस्तों हेल्थ के बारे में जितनी भी बातें हैं वो इसके अंदर आपको सिखाई जाएगी, किस तरह आपको हेल्थ अच्छे रखनी है और अपने समाज की, खुद की और अपने जो है भी प्रैक्टिस है उसकी आपको करवाई जाएगी, ठीक है ना, उसकी एजुकेशन आपको दी जाएगी। कोर्स के आउटलाइंस में आप देख सकते हो, first unit yoga and holistic health, third second thing है हेल्थ एंड वेल बीइंग के बारे में समझाया गया, थर्ड दी गया एथलेटिक्स एंड गेम्स के बारे में बताया जाएगा, और मोड ऑफ लर्निंग जो रहेगा वो रहेगा discussion, work, sharing experience, organisation activities, analysis topic, health related issues, और यहाँ पे ऑब्जर्वेशन, फील्ड विजिटर्स, इस सब के बाद प्रिपरेशन ऑफ वर्क बुक्स, सब कुछ इसके अंदर दोस्तों है वो आपको करवाया जाएगा, ठीक है ना। तो ये आपका बीएड का रहता है। प्रैक्टिकल गेमिंग स्पोर्ट्स, यहाँ पे आपके कुछ रूल्स रेगुलेशन, आपके जो प्ले गेम्स रहते हैं उनके रूल रेगुलेशन को आपको समझाया जाएगा, जिसमें से आपके जो आते हैं rule sports, yoga and playing, volleyball आ गया, बैक बास्केटबॉल, बैडमिंटन आ गया, ये सब कुछ गेमिंग है, इसके बारे में आपको जो समझाया जाएगा। <clears throat> असाइनमेंट मोड इसका भी रिटन टेस्ट टेन नंबर का रहेगा और चालीस नंबर जो है परफॉर्मेंस आपकी गेम की, योगा की जो परफॉर्मेंस किस प्रकार से आपकी रहती है उसके नंबर आपको दिए जाएंगे। कुछ इंपॉर्टेंट जो रिगार्डिंग जो दिए गए यहाँ पे आपको कुछ पढ़ सकते हो, इनके बारे में आप एन सी आर टी से ले सकते हो, सारा कुछ दिया गया है। सेकंड थिंग यहाँ पे सेक्शन जो एस ई एस है, work experience and electricity and electronic, जो साइंस का पार्ट इसमें आपके होता है, जो आप थोरली जैसे अपने बेसिकली जो घर में जो पार्ट रहता है आपका थोड़ा बहुत जैसे लाइटिंग वगैरह का, तो उसमें भी आपके पचास नंबर जो है वो भेजे जाते हैं यहाँ से, ठीक है ना। चलिए इसके बारे में थोड़ा सा ऑब्जेक्टिव जान लेते हैं क्या क्या रहता है इसमें। इसमें जो दोस्तों रहता है वो रहता है course is student teacher will be able to recognise and use different tools, materials, instructions और drawings of job project, develop the skill making simple projects models और इलेक्ट्रिक सर्किट्स के बारे में आपको इसमें बताया जाएगा, ठीक है ना। फर्स्ट यूनिट रहेगी आपके सिंबल्स, टूल्स, सोल्डरिंग और यहाँ पे जो को जो आपके सिंबल्स जो रहते हैं वो सारे के सारे इसमें आपके जो है रहेंगे, ठीक है। वायर्स, वायरिंग सेकंड यूनिट में और कनेक्शंस, वायर कनेक्शंस, लैंप्स के बारे में, डिफरेंट टाइप ऑफ वायर्स के बारे में, यूज ऑफ स्वैग्स के बारे में, different type of rating running search के बारे में और सी टी एस राइटिंग के बारे में आपको जो, जो तारें होती है वो घर में किस प्रकार से हमें यूज़ करनी है, किस प्रकार से, वो सब कुछ इसमें समझाया जाएगा, ठीक है। थर्ड यूनिट आपकी रहेगी स्विचेस, तो स्विच रहते हैं और मेजर डिवाइसेज रहते हैं, सिलेक्शन ऑफ फ्यूज़ के बारे में, कौन सा फ्यूज़ अपने D P T P switches के बारे में, नॉलेज ऑफ पावर कंसाइनमेंट के बारे में, different electrical and electronics gadgets.
उसके बाद चौथा जो रहेगा वो आपका इलेक्ट्रिकल कंपाउंड्स के बारे में और एप्ली एप्लीकेशंस के बारे में, कलर कोडिंग के बारे में समझाया जाएगा। और यहाँ पे कैपेसिटर जो होता है जो आपके इलेक्ट्रिसिटी में काम में आता है, इलेक्ट्रिक आयरन के बारे में, रूम हीटर के बारे में और impression heater, gazetteer, electric bell के बारे में, इमरजेंसी लाइट क्या रहती है और इलेक्ट्रिक एप्लीकेशंस क्या रहती हैं उसके बारे में आपको जानकारी दी जाएगी, ठीक है। रजिस्टर एंड कैपेसिटर, इलेक्ट्रिक एप्लीकेशंस और कलर कोडिंग एंड रजिस्टर्स के बारे में। पांचवी यूनिट रहेगी electronic compound components and their use, semiconductor materials हो गया, सेमीकंडक्टर डायोड्स हो गए, डायोड टेस्टिंग हो गया, जेनॉन डायोड्स हो गया, एलईडी हो गई, फोटो डायोड्स हो गए, सोलर डायोड्स हो गए एंड वोल्टेज हो गई, मल्टीप्लेक्शन ऑफ डायोड्स हो गए, मोड ऑफ लर्निंग असाइनमेंट हो गए और सब कुछ जो भी लाइटिंग, नॉर्मल लाइटिंग जो साइंस में रहती है आपके घर में जो या दोस्तों होती है, वो कुछ अच्छा जो कंसेप्ट है इसमें तो बताया जाएगा, जिसमें से देख लीजिएगा। यहाँ पे प्रोजेक्ट मॉडल्स दिया गया है जिसमें switch, I R remote switch हो गया, remote protect, musical bell alarms हो गई, वो सब कुछ उसमें करवाया जाएगा। इसमें असाइनमेंट क्या रहेगी, असाइनमेंट में आपके रिटन टेस्ट होगा दस नंबर का और एग्जाम इन प्रोजेक्ट जो लाइटिंग के प्रोजेक्ट रहेंगे वो चालीस नंबर के आपके बताए जाएंगे। कुछ इसमें आपको कुछ सजेशन दिए गए हैं, इनमें से आप चूज कर सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद आता है लास्ट एंड एग्रीकल्चर, जो प्रैक्टिस के बारे में वर्क एक्सपीरियंस का जो आपका है पचास नंबर का आएगा और आपके तीन घंटे का जो रहता है, ठीक है। इसमें एक वीक में दो वीक दो पीरियड आपको देने होते हैं। इसमें आपको जो कुछ इंट्रोडक्शन दिया गया, बाकी बुक में से एग्रीकल्चर के मीनिंग के बारे में, डेफिनेशंस के बारे में, स्कोप क्या है, हिस्ट्री क्या, ब्रांच क्या है, ऑब्जेक्टिव्स या इसके क्या होते हैं। उसके मर्दा साइंस के बारे में जो रहेगा, सोइल साइंस और definition, definition of pedagogy and soil management क्या रहता है, सोल एरोजन है मतलब मिट्टी की जो जानकारी है, प्लांट पौधों की जानकारी है, फर्टिलाइजर्स जो पौधे होते हैं और इंक्लूडिंग बायो फर्टिलाइजर्स के बारे में आपको जानकारी दी जाएगी। उसके बाद identification of major in the fertilizer, third unit रहेगी irrigation, definition, method of irrigation, system of irrigation और drain irrigation pattern of India, ठीक है। फोर्थ है आपका हॉर्टिकल्चर जो रहेगा, डेफिनेशन ऑफ ब्रांचेज, इसके क्या हॉर्टिकल्चर के जो क्या फाइलिंग टेक्निक्स रहती हैं, जो क्या आपके इसके लेआउट्स हैं, क्या इसके प्रोग्रेशन हैं, वो सीड्स के बारे में, प्रैक्टिस रिलेटेड लैंडस्केपिंग के बारे में और वेजि वेजिटेटिव मीन्स के बारे में इसके बारे में आपको बताया जाएगा चौथी यूनिट। पांचवी यूनिट जो रहेगी दोस्तों वो रहेगी एग्रीकल्चर प्रैक्टिस प्रैक्टिस के बारे में, प्रिपरेशन ऑफ लैंड के बारे में और सिलेक्शन ऑफ सीड्स के बारे में, वाटरिंग, उसके बाद थिंकिंग, होइंग एंड वेडिंग, ठीक है ना, हार्वेस्टिंग ऑफ क्रॉप्स के बारे में, identification of important agriculture tools के बारे में और स्ट्रीप क्रॉप प्लांट्स के बारे में। मतलब सारा कुछ इसमें रहेगा वो आपके खेती बाड़ी से संबंधित जो रहे दोस्तों वो रहने वाला है। उसके बाद इसका रिटर्न दस नंबर का और बाद में चालीस नंबर का आपका इसमें एग्ज़ाम प्रोजेक्ट जो बनाया जाएगा, ठीक है। कुछ सजेशन यहाँ पे दिए गए हैं, इनको आप यूज़ कर सकते हो। और उसके बाद कुछ यहाँ पे on completion of course the student teacher will be able to, कुछ यहाँ पे लिखा गया है और उसके कुछ प्रोजेक्ट भी यहाँ पे दिए गए हैं और वर्कशॉप क्या क्या रहती हैं वो सब कुछ यहाँ पे लिखा गया है। मोड ऑफ लर्निंग असाइनमेंट, ये सारा कुछ मोड स्पेक्ट्रम दिया गया है, क्या एक्टिविटीज़ रहती हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात मॉडल ऑफ इंटीग्रल असाइनमेंट, ये आपके सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट रहता है। देखिएगा अब सबसे पहले बात करें कि ग्रेडिंग, लेटर ग्रेडिंग, ठीक है, लेटर ग्रेडिंग, उसके बाद ग्रैंड पॉइंट्स क्या रहते हैं। जैसे अगर आपकी मार्कशीट में जो आपके ग्रेडिंग रहती है लेटर के अंदर, उसके अंदर आपके ओ अगर आ जाता है तो आप समझिएगा आउटस्टैंडिंग, यानी कि हंड्रेड परसेंट मार्क्स आपने गेन किए, ठीक है। उसके बाद <clears throat> इसको मैं थोड़ा दोस्तों कि एक नेक्स्ट वीडियो में ना कंप्लीट इसको समझाऊंगा, ठीक है ना। आप अभी कुछ टाइम, काफ़ी टाइम का वीडियो हो गया लंबा काफ़ी, तो उसको मैं अगले वीडियो में बताऊंगा। Thank you दोस्तों, अभी अगला वीडियो ज़रूर देखिएगा।